फ्रेंड्स मैंने आपके साथ circular discuss किया था circular नंबर 110 उस वीडियो का link में description box में लगा दूँगा कि अगर आपने GST refund application गलत फाइल कर दिया है तो आपको अभी तक refund नहीं मिल रहा था but आप इस circular के basis पे refund फिर से ले सकते हो उस period का but refund लेने के लिए आपको आपका electronic credit legend का balance pay करना हो होगा reduce करना होगा DR03 से और वो कैसे करना है तो लेट स्टार्ट एंड इसकस दिस इस सर्कुलर नंबर 110 देट 3rd October 2019 subject eligibility to file a refund application under which a nil refund application has already been filed मतला आपको refund चाहिए था बट गलती जे nil refund application file कर दिया था और इसमें क्या वाला होगा fourth point में that registered person satisfying the above condition may file the refund claim under any other category instead of the category under which nil refund claim has already been filed but refund should pertain to the same period for which nil application was filed fourth point का meaning है कि जब आप service के tab पर refund पर जाकर application for refund पर click करते हो और zone सा भी आपको refund चाहिए है उसे select करते हो like suppose आपको refund refund चाहिए ITC on export of goods without payment of tax और create पर click करते हो financial year select करते हो जिसका चाहिए आपको refund और period select करते हो फिर उसके बाद गईज आपके सामने ऐसा dialogue box आता है do you want to file a nil refund for the selected period आपको इसको करना होता है है guys no but suppose अगर आपने इसको कर दिया गलती से yes यहां में निल रिफरंड चाहिए तो आपको अभी तक इस circular के बीना refund नहीं मिल रहा था बट अब आप इस circular के basis पे refund ले पाऊगे और आपको करना होगा क्लिक एनी अधर क्याटिकरी में अभी आपको दिखाता हूं उस केस में आपको यहां पर क्लिक करना होगा जोंसा भी आपको रिफंड लेने जिस का मतलब आपने अगर पहले एक्सेस बैलेंस के लिए अपलाई किया था बट गलती से निल कर दिया था तो उस केस में अब आप क्या करोंगे सेम फनाइचल यर का इनी अधर पे खरोगे और जो उनसा भी आपको रिफंड चाहिए ईक्सपोर्ट का तो आपको यही करना होगा इनी क्लिक करना सेम पीरिड सिलेट करना है सपोस अगर आपको 18-19 का चाहिए मंद सपोस करते हैं आपको जून का चाहिए क्रेट पर क्लिक करना है ऐसी विंडो आपके समने ओपन होगी रिफंड स्पैसिफिकेशन में आप लिख देना कि आपने इस पीरिड का रिफंड अप्लाई के रहा था इस कैटेगरी में कैस्ट लेजर का या एक्सपोर्ट का या सीजट का बट आपने गलती से निल फाइल किया था तो सर्कुलर के बेसीज पर सर्कुलर का नंबर लिखना हम से फाइल कर रहे हैं एनी अधर कैटेगरी में नीचे अमाउंट लिखना कि किस कैटेगरी में कितना आपको रिफंड चाहिए IGST, CGST, SGST में बैंक अकॉंट नंबर सेलेट करना सपोर्टिन डोक्यमेंट अप्लोड करने अभी आपको दिखाता हूँ फिर नीचे क्या होगा वेरिफिकेशन होगी, अंडर्टेकिंग होगी कि हाँ, आप ये रिफंड जो क्लेम कर रहे हो सही तरीके से क्लेम कर रहे हो, अगर कुछ गलत होगा तो ये आपसे रिकवर कर लिया जाएगा अलोंग विद इंट्रस्ट, नीचे सेफ डेकलारेशन होजएगी कि उसके बाद आपका फाइल हो जाएगा डॉक्मेंट्स आप ये लगा सकते हो गाईज जी एस्ट रवान 3B, LUT copy, CCR register, जी एस्ट सर्टिफिकेट अंडर्टेकिंग देट यूर कंपनी क्वालिफाइइ फोर रिफंड आप सॉविस अब एक बार आपने रिफंड रिप्लाई कर दिया एन अधर क्रेकरी में जी एस्ट ऑफिसर आपके रिफंड अप्लिकेशन को चेक करेगा further upon scrutiny if proper officer is satisfied that amount claimed is payable as refund तो वो आपको request करेगा रिफंड में कि आप अपना ITC का balance debit करो electronic credit ledger का balance debit करो DR03 से he shall request the taxpayer in writing to debit the said amount from his electronic credit ledger through form DR03 और उसके बाद ही आपको refund order issue करेगा RFD06 में और payment advice देगा RFD5 में payment करने के लिए आपको service में जाना है user service में जाने और my application में klik करना है klik करते हैं आपके सामने सॉइंड आपको यहां select करना होगा की Intimation of Voluntary Payment DR03 इससे select करना होगी और new application पर क्लिक करना होगा klik करते गया हैस्त आपके सामने ऐसी है तो reconciliation statement करते हैं कोई notice आया था तो SCN करते हैं अपनी मर्जी से कोई payment कर रहे हैं कि हाँ हमें लगता है कि हमने पे नहीं किया हो तो voluntarily select करते हैं अब कोई और होते हैं तो आप select करते हो others तो अभी यह हम कौन सी category के लिए apply कर रहे हैं एनी अधर category के लिए refund के लिए तो आपको कोजो पेमेंट में सिलेक्ट करना होगा others select करने के बाद आपको section number भी others ही select करना है और others में आप दोगे circular का number और लिख दोगे कि हाँ हम यह refund application निल फाइल किया था और फिर से फाइल करना है financial करना सबस्थ 18-19 है overall text period select कर लेना suppose आपको quarter का apply करना था April 2 एपरेल 18 से जून 18 तक example ले रहांगा इसमें इसमें आपको समझाने के लिए यह select करने के बाद नीचे पीरिड आएगा फिर से Supposed April का 18 June 18, फिर June से भी text type का आपको refund शाहिए वो select करना IGST, CGS, SGH, SGH, as the case में भी suppose आपको मैं IGST select करके बताता हूँ, जो भी place of supply होगा वो select कर लेना, accordingly text का amount लिखना, interest का amount लिखना, penalty, जो भी होगा, other और अगर आपको लगता है कुछ गलत लिख दिया तो delete भी कर सकते हो और select करके edit भी कर सकते हो कोई और nuovo add करनी है तो add पर click कर देना click करते गईज आपको करना होगा proceed to pay click करते गईज आपके सामने ऐसी window है कि cash lizer balance में कितना पड़ा हुआ है और credit lizer balance कितना पड़ा हुआ है और अभी आपको क्या करना है आपको यह जो amount आपने DRC जरूतरी में दिखाया कि आप यह पे करने वाले हो तो उसको आपको पे करना होगा ITC के balance से cash ledger का balance यूज नहीं करना है annual return जीएशे 9 payment करने के लिए आप सिरफ cash ledger balance यूज कर सकते हो ITC का balance यूज नहीं कर सकते मतलब अगर कोई 9 में या 9C में कोई liability निकलती है उसको पे करने के लिए आपको टिक करना होता है कि cash ledger balance यूज कर रहा हो मैं यूज करने के बाद verification पर क्लिक करना नीचे name of authorized signatory लिखना place लिखना dsc लगा देना और प्रिव्यू कर सकते हो कि हाँ यह कैसा file हुआ है कैसे debit हुआ है और 5 पर क्लिक कर देना आपको वीडियो और अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा रहा हुआ है दो हिट थी like button do stay connected for further update guys have a nice day thank you very much